हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल आज मैं आपको मेरे कप में लगे हुए प्लांट दिखाने वाली हूँ तो आईए देखते हैं यह रहा स्नेक प्लांट यह कप में लगा हुआ स्नेक प्लांट है जो मैंने दो मेने पहले लगाया है तो देखें बहुत अच्छे से ग् देखें कितना हेल्डी है यह प्लांट बहुत अच्छे से चानल रहा है इसम्प्ली मिट्टी टाली है मैंने कुछ नए नीचे खाली पत्थर डाले है उसके उपर मिट्टी डाली है और उसमें मैंने कटिंग लगा दी थी तो देखीं अभी यह दो साल का हो चुका है और य और यही मैं रहा मेरा रहा रहोड को प्रेंड में करूगे दिए मैं एक फ्लावर पॉट में लगाया है यह देखे, यह रहा फ्लावर पॉट यह मेरे घर में बहुत दिनों से पड़ा हुआ था बोर हो गया थी मैं इसे देखके तो मैंने सोचे इसमें क्यों न प्लांट लगा दिया जाए और मैंने प्लांट लगा दिया और देखे कितना सुंदर दिखता है इसमें कुछ शंक रख दिये कुछ स्टोन रख दिये तो और भी प्यारा लगता है तो इस फ्लावर पाट में मैंने नीचे खाली पत्थर डाले है जो आधा-धा इंच के हैं और उसके बाद सिंपली मिट्टी डाली है इस मिट्टी में मैंने कुछ भी नहीं मिलाया है गार्डन सॉयल जो भी आपके यह मिलती है आप डाल सकते हैं और इसमें मैंने यह रियोका प्लावर प्लांट लगा दिया था यह इस तीन साल हो चुके है इस लांट को तो यहां पर बेबीबी प्लांट बहुत सारे आए थे जो मैंने शिफ्ट करदिये पोखेंगे luônा सी प्लावर के जैसे लिखने वाला रीहो का प्लांट बहुत प्यास्चा छोड़ी यही प्लावर का भी प्लांट इसंüğहा रीहो का प्लांट् euh covid में अल्डा कम प्लावर आ है यह देखिए बहुत हवा आती है मेरे यहां तो गिर गया था तो पॉट भी थोड़ा सा क्रैक हो गया और प्लांट भी थोड़ा सा गिर गया था इसकी भी हाइट इसके जैसे हो गई थी यह देखिए यहां से तूट गया था तो यह देखिए इसको अभी दो बेबी प्लांट और यह भी बहुत सुन्दर दिख रहे है तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर दिखता है फ्लावर पॉट में भी आप प्लांट लगा सकते हैं मेरे गार्डन में तो नहीं पहला देख विडियो देखा वगा तो इसमें भी आपने देखा वगा बहुत सुन्दर दिखता है और अँग है यह रहा चेन प्लांड यह भी मैंने कप में लगा दिया है यह भी फ्लावर के जैसा दिखता है दीजिए फ्लावर श्대 Mexico यह भी मैंने कप में लगाया है, इसमें भी मैंने नीचे खाली पत्थर डाले है, थोड़े पत्थर आपको बड़े साइज के लेना है, आधा या एक इंच के, उसके बाद सेंपली मिट्टी डाले है, मिट्टी में ही यह प्लांट लगाया हुआ है, मिट्टी में मैंने कुछ एक और है प्लांट जो मैंने चार साल पहरे लगाया था वह है डिफेंट बेकिया का प्लांट ये देखे ये भी मैंने कप में लगाया है देखे कितना हेल्दी और कितना बड़ा हो चुका है ये चार साल का है प्लांट चार साल हो चुके इस प्लांट को ये भी कप में लगाय नीचे भी उसी के तरह जैसे पत्थर है उसके बाद मैंने इसमें रेट डाली है यह रेट में लगाया हुआ प्लांट है तो आप इस तरह से लगा सकते हैं देखे कितना सुन्दर दिखता है इसके हाइड भी अच्छे से अच्छी हो गई अभी अभी बहुत अच्छी है अब अच्छा दिखता है दैनिंग हॉल में बहुत सुन्दर दिखता है अच्छी है तो आप बगिगिनर्स है फ्रेंड्स तो आप इस तरह से प्लांट लगा सकते हैं अपके लिए अपके लीए एक और प्लांट मेरा मेरा जो शबसे पूराना सबसे पहला प्लांट है जो मैने कप में लगा था जब मैं जादा जानती नए थी जो Nevada में अपने मनसे कप में यह मनीप्लांट मैंने लगा दीया नीचे मैंने कुछ पत्थर डाल दिये इसमें मिट्टी डाल दिया और इसमें 6-7 इंच के कटिंग मैंने मनी प्लांट के लगा दी तो यह मैंने यह देखिए बहुत ही सुन्दर कोई ड्रेनेज होल नहीं कुछ नहीं फिर भी यह प्लांट बहुत ही सुन्दर ग्रो कर रहा है देखिए यह 5 साल का हो चुका है यह देखिए यह मॉस्टिक भी मैंने खुद बनाई है तो उसकी वज़े से यह और भी अच्छे से ग्रो कर रहा है देखिए कितना हिल दी है चोटे से कप में इसलिए ग्रोथ वैसे स्लो है लेकिन फिर भी यह प्लांट बहुत सुन्दर दिखता है मेरे डाइनिंग हॉल में बहुत प्यारा बहुत पसंद है मुझे यह प्लांट तो अगर आप बिगिनर्स है फ्रेंड्स तो आप इस तरह से प्लांट लगा सकते है यह बहुत अच्छा उप्छन आपके लिए और ज़्यादे पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं है और नहीं कोई मेस होगी तो यह बहुत अच्छा उप्छन में आपके लिए आप इसद मेरे आइडिया पसंद आते हैं तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेर करें, कमेंट्स करें, थैंक्स फॉर वाचिंग